संसत का बजट सत्र आज से शुरू हो चुका है जहां देश की राजप्रती द्रौपती मुर्मों ने बजट सत्र की शुरूआत में संसत के दोनों सदनों की संयुत बैठक को संबोधित किया इस दुरान राजप्रती द्रौपती मुर्मों ने कहा की अमरत काल की शुरूआत में बने नए संसत भवन में या मेरा पहला संबोधन है संसत के बजट सत्र से पहले राजप्रती द्रौपती मुर्मों ने संसत के दोनों सदनों को संबोधित करते वे मोधी सरकार के 10 साल के कामकाज का हिसाब किताब दिया, आए सुनते हैं राश्परती द्रौपती मुर्मू का पूरा संबोधन जामू कास्मिर से अर्टिकल 370 हटाने को लेकर संकाय थी, आजो इतिहास हो चुकी है इसी संक्सोद ने तीन तलाग के विरूद कड़ा कानून बनाया है आतंग बाद हो या विश्तर बाद, हमारी सनाय आज जेसे हो तेशा की नीती के साथ जवाब दे रही आंतोरी सांती के लिए मेरी सोरकर के प्रयासों के स्वार्थोक को रिणाम हमारी सामने है जम्मु कास्मीर में आज सुरुख्या क्या बतावरोण है आज वहां होड़तार का सन्नाटा नहीं भीड़ औरे बाजार की चल पहले नोर्थ इस्ट में अलगावाद की घोटना में भारी कमी आई है ओनेक संगठोने ने 27 अंती के तरफ कदम बढ़ाए है नक्सल बाद से प्रभाबीत छेत्र घाटे हैं और नक्सली हिंशा में भी भारी गिराबट हुई है मेरी सरकर भारत को दुनिया की एक बड़ी स्पेस पावर बनाने में जूटे हैं ये मानोव जिवन को ये मानोव जिवन को बेहतर बनाने का एक माध्यों है साथ ही ये स्पेस एकोनोमी में भारत की हिस्तेदारी बढ़ाने का भी प्रयास है भारत के स्पेस प्रोग्राम के बिस्तर के लिए महत्तुपून फेशला लिए गए हैं। इसके कारोण उनेक नए स्पेस स्टार्टाप्स बने हैं। आप ओ दिन दूर नहीं है जो भारत का गोगणजन स्पेस में जाएगा। मेक इन इंडिया और आत्म निर्बर भारत अभियान हमारी ताकत बन चुकी है। भारत आज दुनिया का दूसरा सबसे वड़ा मोबाईल फोन निर्बार निर्याता है। पिछले दोस्त एक दोसक के दोरान मोबाईल फोन मनुफेक्चरिंग में पांच गुना बढ़त्री हुई है। कुछ सल पहले भारत खिलोना आयात करता था। आज मेड इन इंडिया खिलोने निर्यात कर रहा है। भारत का डिफेंस प्रोडक्शन एक लाक क्रो रूप्य के पार पहुंच चुका है। आज हर भारतियों देश में बने एरक्राफ्ट केरियार आई एनेस विक्रांथ को देखकर गर्व से भरा हुआ है। लड़ा को विमान तेजर्स आप हमारी बायुसेना की ताकत बन रहे हैं। C295 ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट का निर्मान भारत में होने जा रहा है। आधुनिक एरक्राफ्ट इंजिन भी भारत में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु में डीफेंस कोरिडर का विकास हो रहा है। मेरी सरकार ने डीफेंस सेक्टर में नीजी छेत्रों की भागी धरी सुनी चित की है। स्पेस सेक्टर को भी हमरी सरकार ने जुबा स्टार्ट अप्स के लिए खोल दिया है। हमें सभी बच्पन से गरीबी हटाओं के नारे सुनते आ रहे हैं। आप हम जिवन में पहली बार बड़े पेमानी पर गरीबी को दूर होने देख रहे हैं। नीती आयोग के अनुसार मेरी सरकार के एक दोसो के कार्योकाल में करीब 25 क्रोर देशबसी गरीबी से बाहर निकले हैं। यह प्रते गरीब में नाया विश्वास जगाने वाली बात है। जो 25 क्रोर लोगों की गरीबी दूर हो सकती है तो उसकी भी गरीबी दूर हो सकती है। आज और्थो बेवस्ता के विभीनों आयामों को देखें तो यह विश्वास बढ़ता है कि भारत से ही दिशा में तो था से ही निन्नों लेते हुई आगे बढ़ रही है। बीते दोस बर्षों में हमने भारत को फ्राजाहिल फाइब से निकल कर टोप फाइब एकोनोमीज में सामिल होते देखा। माननिय सदस्यगन बीते बर्षों में विश्व ने दो बड़े जुद्धों देखे और कोरोना जैसे बोईसिक महामारी का सामना किया। एसे बोईसिक संकटों के वावजूद मेरी सरकाने देश में महंगाई को काबू मेरा खा सामन भारतियों का बोज नहीं बड़ने दिया। दो हजार चोदा से पहले के दोस बर्षों में ओसोत मेहगाई दर आट प्रतिसद से अधिक थी। पिछले दोसकों में ओसोत मेहगाई दर पांच प्रतिसद रही। मेरी सरकाने बीते दोस बर्षों में परियोटन के चेत्र में अभूत पूर्वों काम किये हैं। भारत में घेरेलू टूरिस्ट की संख्या के साथ ही भारत आने वाले विदेशी परियोटन को की संख्या भी बढ़ी है। परियोटन के छेत्रों में जो बुरुधी हो रही है इसका कारण भारत की बढ़ती साख है आज दुनिया भारत के को देखना और जानना चाहती है इसके अलावा सांदर कोनेक्टिविटी विक्षेत होने के कारण भी परियोटन का दाइरा बढ़ा है जगा जगा एरपोट बन लख्या में टूरिस्ट कोंच रही है आंडावन निकोबार और लख्या दीब को लेकर उस्साहोच्चरम पर है मेरी सरकान ने देश भर में तीर्थ और अइतिहासिक स्थोलों के विकास पर बोल दिया है इससे अब भारत में तीर्थ जात्रा आसान हुई है ओही दुनिया भी भारत में हेरिटेज टूरिजिम को लेकर आकुसित हो रही है बीते एक बस में साड़े आठ क्रोर लोग कासी गई है पांच क्रोर से अधिक लोगों ने मुहाकाल के दर्शन किये है उनिक उनिस लाग से अधिक लोगों ने कियदार धाम की जात्रा की है ओजजधा धाम में ही प्राण प्रतिष्टा के बाद पांच दिनों में ही तेरा लाग स्रधाणू दर्शन कर चुके है पूर्वपस्ची मुतर दखिन भारत के हार हिस्चे में कित्थ स्तलपर सुविधाओं का अभूद पूर्वबिष्तार हो रहा है बीते तीन बर्शों से पूरी दुनिया में उथल फुथल मची हुई थी है दुनिया के अलग-अलग हिस्चों में धरार पड़ गए है इस कोठिन दोर में मेरी सौरकान ने भारत को विश्वमित्रों के रूप में स्ताप्रित किया है विश्वमित्रों के भूमिका के कारण ही आज हम ग्लोबाल साउथ की आवाज बन पाए है बीते दोस बर्सों में भारत ने उनेक खेलों से जुड़े इंटरनेशनलर स्पोर्ट्स इवेंट्स का सांदार आयो जुन किया देश के जुबाओं में कोत्व्योबोध और सेवाभाब का विश्वतर करने के लिए मेरा युवा भारत संगोठन बनाया गया है अभीतोग इस संगोठन से लोगवग एक क्रोर जुबा जुड़ चुके है मानोनिय सदस्योगन संक्रमन काल में एक मजबूद सरकार होने का क्या मतलब होता है एह हमने देखा है बीते तीन बर्सों से पूरी दुनिया में उथल फुथल मची हुई थी है दुनिया के अलग-अलग हिश्व में धरार पड़ गये हैं इस कठिन दोर में मेरी सरकान ने भारत को विश्वमित्रों के रूप में स्तापित किया है बिश्वमित्रों के भुमिका के कारण ही आज हम गलोबाल साउट की आवाज बन पाए हैं बीते दोस बर्सों में एक और पुरानी सोच को बदला गया है पहले डिपलोमासी से जुड़े कार्योक्रम को दिल्ली के गलियरी तो की सिमीत्रा खा जाता था मेरी सरकान ने इसमें भी जनता की सिधी भागिदरी सुनीशित की इसका एक बेहतरीन उदाहरण भारत द्वारा जी ट्वेंटी अध्योक्ता के द्वारान देखा गया है भारत नी जी ट्वेंटी को जिस प्रकार जनता से जोड़ा ओश्या पहले कभी नहीं था देश भर में हुये कार्योक्रम के जरिए भारत के बास्तविक सामथ्थो से दुनिया का परिचोय हुआ जमी कस्मीर और नोर्टिस्ट में पहली बार इतने बड़े अंतरास्त ये कार्योक्रम हुई पूरी दुनिया ने भारत में पुए अतिहासिक G20 समेलोन की प्रसंग साकी एसे बंटी हुए माहलो में भी एकमत से दिल्ली घशना पत्र जारी होना एतिहासिक है मेरी सरकरने बुएशिक विवादों और संगरसों के इस दोरे में भी भारत के हीतों को मोजबूती से दुनिया के सामने रखा है भारत की विदेश नीती का दाइरा आज अतित की विदेशों से कहीं आगे बढ़ चुका है आज भारत अनेक बोईशिक संगठोनों का सुनमानित सद्धस्यों है आज आतंकबाद के खिलाप भारत दुनिया के एक प्रमुक आवाज है भारत आज संकठ बेफशी मानवता की मदद के लिए मोजबूते से पहल करता है दुनिया में कहीं भी संकठ आने पूर भारत वहां तेजी से पहुंचने का प्रयास करता है मेरी सोरकर ने दुनिया भारत के काम कर रहे हैं भारतियों में नाया भरोसा जगाया है अपरेशनाल गंगा अपरेशनाल कामेरी और बंदे भारत जे से अभियान चला कर जहां जहां संकठ आया उहां से हार भारतियों को हम तेजी से शुरक की तो आपस लेकर आए झाल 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 कर दो झाल